बातचीत में वो बैठक में तो कह रहे हैं, लेकिन एक तरफ ऐसा हो रहा है, हमारा एक Kisan, एक नौजवान, इनकी गोली से या किस तरीके से कोई शेल बजा है वो पता करेंगे जाकर, वो शहीद हो गया। अगर हमारा एक बच्चा शहीद हो गया, ऐसे हालात में बैठक करना मुझे उचित नहीं लग रहा।
तो अब जाएंगे Delhi की तरफ सभी लोग?
नहीं, Delhi की तरफ जाने का बाद में अभी फैसला लेंगे, पहले हमारी जिम्मेदारी उस बच्चे को संभालना है।
हम यही अपील करेंगे कि पांचवी दौर के बैठक के लिए हम सबको आगे बढ़ना चाहिए और ऐसे मुद्दे पर संवेदनशील होकर के हम अपना पक्ष रखें, क्योंकि सरकार भी यह चाहती है कि इसका समाधान हो। तत्कालिक दृष्टि से भी, दीर्घकालिक दृष्टि से भी हमें समस्या का समाधान के दिशा में वार्ता के माध्यम से आगे बढ़ना है।
इस प्रकार की सूचनाएं आ रही थी हमारे पास कि प्रदर्शनकारी अपने साथ भारी मशीनरी जैसे जेसीबी, पोकलेन और हाइड्रा इत्यादि लेके आ रहे हैं। तो इस संबंध में हमने Punjab Police से भी रिक्वेस्ट किया है कि इस प्रकार की मशीनों को जो है Border तक ना पहुंचने दें। और हम प्रदर्शनकारियों से भी अपील करते हैं, और चूँकि उन्होंने खुद भी इस प्रकार की घोषणा कल शाम अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में की है कि वे शांतिपूर्वक तरीके से धरना प्रदर्शन करना चाहते हैं, तो इस प्रकार की अपील का हम स्वागत करते हैं। और हम उनसे एक बार दोबारा अपील करते हैं कि इस प्रकार के किसी भी मशीनरी को धरना स्थल पर ना लाएं।
जो ये स्पीकर वगैरह, जनरेटर वगैरह लेके जा रहे हैं, जहाँ पे भी धरना लगेगा वहाँ बत्ती का और पब्लिक को कंट्रोल करने का और कोई साधन नहीं है, इससे ही कंट्रोल होगी। इसके अलावा किसानों के पास खाना है, चावल है, आटा है, दाल है, भट्टी है, और कोई ऐसे हथियार नहीं है जिसका सरकार भरम पाल रही है। सरकार के पास फोर्सें हैं, उनके पास ताकत है, सरकार कुछ भी कर सकती है। लेकिन जो भी होगा, अगर आगुओं को गिरफ्तार करते हैं, उन पे तशद्दुद हटाते हैं, उन पे वक्ख वक्ख धाराओं पे पर्चे डालकर उनको अलग अलग जेलों में भेजते हैं, वो देश के हित में होगा, देश बचेगा। हम देश बचाना चाहते हैं, ना कि अपने आप को।